हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे किचन में। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, hamara channel subscribe ज़रूर करना और साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा देना। कमेंट करके बताना कैसी लगी हमारी रेसिपी।
आज हम इसमें लेकर आए हैं फूली फूली और बहुत ही अच्छी और डिज़ाइनर पूरी, जो खाने में भी टेस्ट आता है और देखने में बड़ी खूबसूरत लगती है। तो हम चलते हैं, वीडियो शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है 200 ग्राम मैदा, नमक डाला स्वाद अनुसार, थोड़ा सा मीट मसाला डालेंगे और थोड़ा सा एक चुटकी डालेंगे सोडा, मीठा सोडा खाने वाला, थोड़ा सा डालेंगे माइन यानी तेल, और अच्छे से इसको कर लेंगे यहाँ पर मिक्स। और एक अच्छा सा देखिए इस तरीके से इसमें एक लड्डू बनने लगे तो तब सोचे कि हाँ अच्छा मोइन बन चुका है। मोइन बन गया है तो फिर अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक अच्छा सा डो बना लेंगे। ना ज़्यादा हार्ड ना सॉफ्ट, बिल्कुल एकदम नॉर्मल सा डो बनाते हैं। डो बना लिया है और बहुत ही अच्छा और एकदम नॉर्मल डो बनकर तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर इसको एक बर्तन से ढक देंगे और मैंने यहाँ पर 10 मिनट के लिए इसे ढक कर रख दिया था, रेस्ट दिया था। और अब इसको फिर मैं यहाँ पर थोड़ा सा और मथ लेती हूँ और इसका इस तरह लंबा सा रोल बना लेंगे और इसको बीच में से कट कर लेंगे। अब यहाँ पर सारे डो की लोई बना लेंगे। सारे डो की लोई बना ली है और इस तरह का कौनचा लेंगे और सुराख वाला, और इस पर इसे घी से गार्निश कर लिया है। पेड़े को रखेंगे तो इस तरह से इसको सेव दे लेंगे इस तरह से। और अब इसको यहाँ से उतार लेते हैं। चारों तरफ से इस तरह हल्का सा हाथ से इसको हटा लेंगे और इस तरह से इसको आराम के साथ में निकाल लेंगे बाहर। लीजिए पूरी को हमने इसके ऊपर से उठा लिया। अब इसको हम यहाँ पर कर लेते हैं फ्राई। देखिए नॉर्मल सा तेल को गरम करेंगे और उसमें डाल देंगे इस तरह से पेचूले से। थोड़ा सा तेल इसके ऊपर भी डालेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी फूली फूली सी ये पूरी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी और डिज़ाइन कितना खूबसूरत लग रहा है ना दोस्तों। तो बस चलिए देखिए सारी पूरी बनाकर तैयार कर दी है। बनाइए और खाइए, टेस्ट लीजिए। आपके मोहल्ले वाले पड़ोसी पूछते हैंगे कि कैसे बनाई, तो बनाइए और फटाफट से और ऑब्जर्व कीजिए। तो चलते हैं, मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक खुदा हाफिज़।